नमस्कार, दोस्तों, शुआगवा अब करने बाले हैं मैंने, आमरी श्री राजके इस विडियों बातकरने बाले है बिहार सिविल कोट बहाली के बारे में दोस्तों, मैंने आपको कुछ दिन पहले एक वीडियो बना कर जानकाई दिया था कि बिहार में जो इस सिविल कोट में आप लोग का बहाली आने बाला है लगभग 8000 पदों पे आप लोग का जो बहाली हो यहाँ पे होने बाला है तो अभी फाइनली आप लोग का जो बहाली का आप नोटिफिकेशन है वो यहाँ पे जारी कर दिया गया है यहाँ पे आप लो सब्सक्राइब तो वीडियो को पूरा ज़रूब देखिएगा उससे परहरे आप माचल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो निशे डेट को सब्सक्राइब इन दो आक माचिन को सब्सक्राइब किजे लाइक केस बिलोग को जितना उसके सब्सक्राइब के दिए और भी लोग को जानकारी मिल सके चले शुरू करते अपना आज के वीडियो तो जैसा आप आप देख पाऊं दोस्तों मै जो आप लोग का एक और रिगूट में जोए एक यहां पर नोटिस आप लोगा जाड़ी किया गया है यहां पर आप लोग का नोटिस डेट बता गया है तो यह सारा पोस्त आप लोग का रहने बाला है यहां पर आप लोग का इंगलिस में नोटिफिकेशन और यहां पर आप लोग का हिंदी में नोटिफिकेशन है तो दोनों मैंसे कहीं पर भी आप लोग क्लिक करना है क्लिक करने बाद कुछ इस तरीके से आप लोग का जो नोटिस है वो आप लोग का ओपन हो जाएगा अब सबसे पखले मैं आप लोको बताता हूँ कि इस website पे आपको आना किस तरीके से है और ये notice किस तरीके से मिलेगा तो इसके लिए आपको करना क्या है आपको एपने google में type करना है ytc आप यहाँ पर ytc देख पाऊंगे यह आपको अपने Google में टाइब करना है, सबसे पहला जो लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके आपको इस वेबसाइट पर चले आना है, या फिर डिस्क्रिप्टिप्सन में आपको लिंक मिलेगा, वहाँ से क्लिक करके भी आप यहाँ पर आ सकते हैं उसक पाथ आपको नीचे करना है, आपक है जो आपक है यहाँ आपिस जापन हो जाया जाएगा साथ पर यहां पर ऑफिस tap करके एप तो इसम immersion हैं वुरू है तो आपको सुखने में से बिषयव एब स्रीयन दोस्तों यहाँ पर आपको को सुखने पर रिमकलर बम को 5番 को सुखने escawa गया है यहां पर भियाट, डोहर्ट, नेल्गर्वर्ड अधिकारगर्व्म अभली अधिकार। 2022 के तहट आप आप लोगोंगों यह जो बहाली है वह to have a जीलिख है। इसमें क्या-कार रिखती आहब्चिंगे। आप किसे से सब्पाइब क蓹पे। जिसमें कि आप लोग का 1512 सट यहां पर पद रहने बाला है कोट रीडर का हाँ पर सह गवाही लेखक भी आप लोग का कहा जाता है तो उनका जो हैं पर 1132 आप लोग का पद रखा गया है 84 का आप लोग का पद रखा गया है लेकिन 7,000 पदों पर आप लोग का बहाली होने बाला है उसको बद नीचे आप लोग का जानकाई देगा देगा दोस्तों कि यदि कोई अभ्यार्थी एक से अधिक पद के लिए आभेदन करना चाहते हैं तो परतेख पद के लिए अलग-अलग आभेदन पत्र समर्पीत करें के लिए अभेदन करना चाहते हैं स्कीत के लिए और आप जो इत warfare के लिए आभेदन करना चाहते हैं यहाँ पर अब पताई जो सबंधित बिग्यापन व्योहार नेे पटना यहाँ पर notice आप जारी किया गया है और 16.9.2022 को आप फूल notice जो होता है जिसमें कि आप लोग का बताए जाए कि क्या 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 आप लोगा कॉलिफिकेशन राने बाला है क्या age limit राने बाला है साथ में यहाँ पर जो है आप लोगा क्या exam syllabus रहेगा किस तरीके से exam लिया जाए यानि कि फूल जो नोटिस आप लोगा है वो 16.9.2022 को यहाप पर जारी किया जाएगा उसके बाद यहाँ पर आप लोगा बताएगा इच्छू कभ्यारती ओनलाइन आभेजन दिनांक 20.9.2022 से लेके 20.10.2022 तक यहाँ पर आप कर पाईएगा यहाँ दोस्तों यहाँ पर टो यानि अगर आप यहाँ पर ग्रेजुट हैं तो आप यहाँ पर आवेजन कर सकते हैं आप लोगा अस्ट्रोनों ग्राफर के लिए भी हो सकता है कि आप लोगा ग्रेजुशन मांगा जाएगा या फिर हो सकता है कि 12 भी आप लोगा मांगा जाए तो इस तरीके से आप लोग कुछ मैं आप लोगो एक डीटेल वीडियो बना कर जानकाई दे दूँगा लेकिन फिलहाल इस तरीके से आप लोगो जानकाई निकल के आ रहा है आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंदा होगा गड़े वीडियो पसंदा होगा लाइक केस वीडियो को सब्सक्राइब को जम काड़ी मिल सके मिलते नेक्स में तक के लिए धन्यवाज